नमस्कार, मैं महावास्तु आचारी पृति टीवरेवाल हैथरबाद से, आज हम बात करते हैं बच्चों के एद्मिशन्स को लेकर करके, आगे अभी काफी सारे बच्चों ने अपने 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 अक्याडमिक्स क्लियर किये हैं, किसी ने 10th के एक्जाम्स लिखे हैं, किसी सब्सक्राइब की युनिवर्सिटीज है हमारी यह हमारे बच्चों की, उसमें बच्चों को कैसे एद्मिशन मिल जाए, छोटा सा इसका मैं इंसाइट आपको देती हूँ, जिस किसी भी युनिवर्सिटी के बारे में आप जानना चाहते हो, सारी डीटेलिंग उसके बारे सब्सक्राइब की, जिस किसी भी युनिवर्सिटी में बच्चे को दिलाना चाहते हो, उसको अगर आप वहां पर रख लोगे, तो रेलिवेंट इंफरमेशन जो भी आपको चलिए, अपने बच्चे के एदुकेशन से रिलेटेट, फुचे से रिलेटेट, डेफिनिटे इ आप एक प्रॉपर डेसिजिन लेख पाओके उसके कारण, तो यह था इंसाइट एडमिशन के लिए, जिस किसी भी कॉलेज युनिवर्सिटी में आप बच्चे का एडमिशन करवाना चाहते हो, if you are clear, कि मुझे इसी युनिवर्सिटी में बच्चे का एडमिशन करवाना है तो आप यलो कलर के फ्रेम में, या फिर सिंपली यलो कलर का जो पेपर होता है, उसके उपर में उसका नाम लिख करके, उस युनिवर्सिटी का नाम लिख करके, या कोई लोगो हो सकता है उसका, उसको उसके उपर पेस्ट करके, आप वेस्ट औफ साउथ वेस्ट यात रख चेक माई वास्तु कंपस आप आप इसकी मदद लेकर के आप अपने घर का वेस्ट साउथ वेस्ट जोन आइटिफाई करवा सकते हो या जाफ्मान से नक्षा बनवा करके वो जो एरिया है वो आप अपने किसी भी नजदी की अचार्या से वेट करवा के फिर उसकी अंदर लिए अदिशन और दो किसी ओर चीज की बारे में जानना चाहते हो घर आपको कुरियोसिटी है महावास्तू में हम किस तरह से उसकी ओपर काम करते हैं तो वह भी आप नीचे कमेंट नीचे कमेंट सेक्षिण मिलिक सर्थे हो. All the very best parents as well as students as well as children. Namaskar दन्यवाद